जब भी प्रेम की बात होती है तो श्रीकृष्ण राधा के प्रेम की मिसाल सबसे पहले आती है राधा श्रीकृष्ण के प्रेम को जीवात्मा और परमात्मा का मिलन कहा जाता है राधा श्रीकृष्ण का बचपन का प्यार थी श्रीकृष्ण जब आठ साल के थे तब दोनोंने प्रेम की अनुभूती की राधा श्रीकृष्ण के दैविय गुनों से परिचित थी उन्होंने जिन्दगी भर अपने मन में प्रेम की स्मृतियों को बनाए रखा यही उनके रिष्टे की सबसे बड़ी खूबसूर्ती है कहा जाता है कि श्रीकृष्ण को केवल दो ही चीजें सबसे ज्यादा प्रिय थी ये दोनों चीजें भी आपस में एक दूसरे से गहराई से जुड़ी हुई थी बांसुरी और राधा कृष्ण की बांसुरी की धुन ही थी जिससे राधा श्रीकृष्ण की तरफ खिंची चली गई राधा की वजह से श्रीकृष्ण बांसुरी को हमेशा अपने पास ही रखते थे भले ही श्रीकृष्ण और राधा का मिलन नहीं हो सका, लेकिन उनकी बानसुरी उन्हें हमेशा एक सूत्र में बांधे रही श्रीकृष्ण के जितने भी चितरन मिलते हैं, उनमें बानसुरी जरूर रहती है बान्सुरी श्री कृष्ण के राधा के प्रती प्रेम का प्रतीक है वैसे तो राधा से जुड़े कई अलग-अलग विवर्ण मौजूद हैं लेकिन एक प्रचलित कहानी नीचे दी गई है भगवान श्री कृष्ण से राधा पहली बार तब अलग हुई जब मामा कंस ने बलराम और कृष्ण को आमंत्रित किया ग्रिंदावन के लोग यह खबर सुनकर दुखी हो गए मथुरा जाने से पहले श्री कृष्ण राधा से मिले थे राधा कृष्ण के मन में चल रही हर गतिविधी को जानती थी राधा को अलविदा कह कृष्ण उनसे दूर चले गए कृष्ण राधा से ये वादा करके गए थे कि वो वापस आएंगे लेकिन कृष्ण राधा के पास वापस नहीं आए उनकी शादी भी रुक्मिनी से हुई रुक्मिनी ने भी श्री कृष्ण को पाने के लिए बहुत जतन किये थे श्री कृष्ण से विवाह के लिए वह अपने भाई रुक्मी के खिलाफ चली गई राधा की तरह वह भी श्री कृष्ण से प्यार करती थी रुक्मिनी ने श्री कृष्ण को एक प्रेम पत्र भी भेजा था कि वहां आकर उन्हें अपने साथ ले जाएं इसके बाद ही कृष्ण रुक्मिनी के पास गए और उनसे शादी कर ली कृष्ण के वरिंदावन छोड़ने के बाद से ही राधा का वर्णन बहुत कम हो गया राधा और कृष्ण जब आखिरी बार मिले थे तो राधा ने कृष्ण से कहा था कि भले ही वो उनसे दूर जा रहे हैं लेकिन मन से कृष्ण हमेशा उनके साथ ही रहेंगे इसके बाद कृष्ण मतुरा गए और कंस और बाकी राक्षसों को मारने का अपना काम पूरा किया इसके बाद प्रजा की रक्षा के लिए कृष्ण द्वारका चले गए और द्वारका धीश के नाम से लोकप्रिय हुए जब कृष्ण व्रिंदावन से निकल गए तब राधा की जिंदगी ने अलग ही मोड ले लिया था राधा की शादी एक यादव से हो गई राधा ने अपने दामपत्य जीवन की सारी रसमे निभाई और बूढी हुई लेकिन उनका मन तब भी कृष्ण के लिए समर्पित था राधा ने पत्नी के तौर पर अपने सारे कर्तव्य पूरे किये दूसरी तरफ श्री कृष्ण ने अपने डैविय कर्तव्य निभाई सारे कर्तवियों से मुक्ठ होने के बाद राधा आखिरी बार अपने प्रियतम कृष्ण से मिलने गई जब वह द्वार का पहुची तो उन्होंने कृष्ण के रुक्मिनी और सक्यभामा से विवाह के बारे में सुना लेकिन वह दुखी नहीं हुई जब कृष्ण ने राधा को देखा तो बहुत प्रसंद हुए दोनों संकेतों की भाषा में एक दूसरे से काफी देर तक बाते करते रहे राधा जी को कानहा की नगरी द्वारिका में कोई नहीं पहचानता था राधा के अनुरोध पर कृष्ण ने उन्हें महल में एक देविका के रूप में नियुक्त किया राधा दिन भर महल में रहती थी और महल से जुड़े कार्य देखती थी मौका मिलते ही वह कृष्ण के दर्शन कर लेती थी लेकिन महल में राधा ने श्री कृष्ण के साथ पहले की तरह का आध्यात्मिक जुडाव महसूस नहीं कर पा रही थी, इसलिए राधा ने महल से दूर जाना तै किया उन्होंने सोचा कि वह दूर जाकर दोबारा श्री कृष्ण के साथ गहरा आत्मिय संबंध स्थापित कर पाएंगी उन्हें नहीं पता था कि वह कहा जा रही हैं, लेकिन भगवान श्री कृष्ण जानते थे धीरे धीरे समय बीता और राधा बिलकुल अकेली और कमजोर हो गई उस वक्त उन्हें भगवान श्री कृष्ण की आवश्शक्ता पड़ी आखिरी समय में भगवान श्री कृष्ण उनके सामने आ गए कृष्ण ने राधा से कहा कि वह उनसे कुछ मांगे, लेकिन राधा ने मना कर दिया कृष्ण के दोबारा अनुरोध करने पर राधा ने कहा कि वह आखिरी बार उन्हें बानसुरी बजाते देखना चाहती है श्री कृष्ण ने बानसुरी ली और बेहद सुरीली धुन में बजाने लगे श्री कृष्ण ने दिनरात बानसुरी बजाए जब तक राधा आध्यात्मिक रूप से कृष्ण में विलीन नहीं हो गई बानसुरी की धुन सुनते सुनते राधा ने अपने शरीर का त्याग कर दिया हालां की भगवान कृष्ण जानते थे कि उनका प्रेम अमर है बावजूद वे राधा की मृत्यू को बरदाश्ट नहीं कर सके कृष्ण ने प्रेम के प्रतिकात्मक अंत के रूप में बानसुरी तोड़कर जाडी में फेंक दी उसके बाद से श्री कृष्ण ने जीवन भर बानसुरी या कोई अन्यवादक यंत्र नहीं बजाया कि कहा जाता है कि जब द्वापर यूग में नारायन ने श्री कृष्ण का जन्म लिया था, तब मा लक्ष्मी ने राधारानी के रूप में जन्म लिया था ताकि मृत्यू लोक में भी वे उनके साथ ही रहे।